ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आपका फरीदाबाद टाइम्स में। तो चलिए रुक करते हैं कुछ और खबरों की ओर। साइबर सिटी गुरुग्राम में नोटबंदी के बाद पैसे जमा कराने और निकालने की मुश्किलों के बीच एक नई परेशानी लोगों को डराने लगी है। बैंकों के बाहर लगी भीड़ के बीच लुटेरे और जेब कतरे भी सक्रिय हो गए हैं। गुरुग्राम के अलवर रोड पर स्थित केनरा बैंक के बाहर कतार में लगे राकेश नाम के एक युवक की एक बदमाश ने देखते ही देखते जेब साफ कर दी और रफू चक्कर हो गया। राकेश नाम का ये युवक सुबह अपनी दुकान से जहां ये काम करता है चालीस हजार रुपए केनरा बैंक में जमा कराने के लिए लेकर पहुंचा था। राकेश की माने तो वे कतार में खड़ा था, उसी दौरान किसी ने उसकी जेब काट ली और सैंतीस हजार रुपए लेकर गायब हो गया। राकेश को जैसे ही जेब कटने का पता लगा तो उसने तुरंत अपने मालिक को इसकी जानकारी दी।
मैं कोई साढ़े दस ग्यारह बजे के बीच में आया था। मैं सीधा स्ट्रेट आया और मैं सीधा गेट पे चला गया। मैं गेट पे जाने के बाद में मैं एक पुलिस वाला खड़ा था। मैं जी मेरे को अंदर बैंक में काम है, तो उन्होंने मेरे को अंदर नहीं जाने दिया, तो मैं इसलिए वहीं बाहर खड़ा रहा और मेरे सैंतीस हज़ार रुपये जेब से निकल गए। टोटल चालीस हज़ार थे, मेरे सैंतीस हज़ार रुपये निकल चुके।
भीड़ बहुत ज़्यादा थी।
भीड़ बहुत ज़्यादा थी, बाहर कोई नहीं था इसमें, बैंक के बाहर कोई नहीं था, ना कोई गार्ड वगैरह ना कोई पुलिस वाला। एक सिर्फ पुलिस वाला वहाँ गेट पर खड़ा था बस, और कोई नहीं था, वो भी अंदर था।
ये तो डेली रूटीन का ही काम है, बंदा डेली आता है, डेली करंट अकाउंट में पैसे जमा होते हैं। आज आया है तो कोई बस यहाँ अब ये कोई सिक्योरिटी वगैरह कोई ये लड़का बता रहा है भाई है नहीं यहाँ, अब नहीं था तो अनजाने अनजाने जो भी हुआ इसके साथ अब हादसा ये हुआ, उस चालीस जमा कराने गया था, उसमें से सैंतीस ऊपर से निकाल लिए गए हैं। नहीं जे, जेब कतरे तो देखो भीड़ पे हैं तो जेब कतरों की तो मतलब मौज हो जाती है, जितनी ज़्यादा भीड़ होगी उनको तो भीड़ चाहिए, भीड़ में उनको काम, उनका काम आसान हो जाता है बिल्कुल। पुलिस की ना पुलिस में शिकायत की है, अभी पुलिस आ रही है, बोला ये गया अभी आप आ रहे हैं, अभी देखते हो क्या क्या होता है आगे।